दोस्तों, जिंदगी में हम लोग कितने कामयाब होंगे इसका एक बहुत ही गहरा ताल्लुक होता है हमारे माइंडसेट से। अगर हमारा पॉजिटिव माइंडसेट होता है तो वो हमारी सक्सेस में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट होता है। इसी तरह अगर हमारा माइंडसेट नेगेटिव है तो वो हमें आहिस्ता आहिस्ता नीचे ले जाता है। इसी हवाले से डेकेड्स ऑफ रिसर्च के बाद वर्ल्ड रिनाउंड स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी के साइकोलॉजिस्ट Carol Dweck ने एक पाथ ब्रेकिंग बुक लिखी है जिसका टाइटल ही है माइंडसेट। इस बुक में वो प्राइमरीली दो तरह के माइंडसेट्स के बारे में बात करती हैं, एक है फिक्स्ड माइंडसेट और दूसरा है ग्रोथ माइंडसेट। फिक्स्ड माइंडसेट ये समझता है कि हम जिन एबिलिटीज के साथ पैदा होते हैं, जो हमारी कैपेबिलिटीज हैं, जो भी हमारे टैलेंट्स हैं, वो फिक्स्ड हैं, हम कुछ नया लर्न नहीं कर सकते। इसी वजह से इस तरह के लोग एक पॉइंट पर आके जिंदगी में प्लेटो कर जाते हैं, वो आगे ग्रो नहीं कर पाते क्योंकि उनका जहन फिक्स्ड होता है। इसी तरह दूसरी तरफ होते हैं ग्रोथ माइंडसेट वाले लोग। ये वो लोग होते हैं जो कहते हैं कि हम अपने टैलेंट को नर्चर कर सकते हैं, अपनी कैपेबिलिटीज एबिलिटीज को पॉलिश कर सकते हैं, जिसकी वजह से they continue to grow in life. इसके अलावा ये जो माइंडसेट है ये सिर्फ इंडिविजुअल्स तक लिमिटेड नहीं होता, बल्कि ग्रुप, ऑर्गेनाइजेशंस और नेशंस में भी पेनिट्रेट करता है। सो अगर किसी भी कौम ने, किसी भी ग्रुप ने तरक्की हासिल करनी है तो उनका कल्चर ऐसा होना चाहिए कि वो इज्तमाही तौर पे कलेक्टिवली ग्रोथ माइंडसेट पर बिलीव करे। लोग हमेशा बेहतर से बेहतर की तलाश में रहें। यही माइंडसेट इवेंचुअली इंडिविजुअल्स को और कौमों को पार लगा देता है। सो इस हवाले से Carol Dweck की ये किताब माइंडसेट एक बेहतरीन रीड है, इसको आप जरूर पढ़िएगा। ये आपको कॉग्निटिवली, पर्सनली और प्रोफेशनली ग्रो करने में बहुत मदद देगी। जनाब, जो दूसरी किताब है आज मेरे पास वो है about one of my favourite personalities in Indo Pak history, और वो है Sir Syed, और इस किताब का नाम है Mutaleya Sir Syed. Sir Syed Ahmad Khan एक बहुत बड़े स्टॉलवर्ट थे, एक कमाल के स्कॉलर थे। इस किताब में इकराम चुगताई ने अलग अलग Sir Syed शनास लोगों की Sir Syed के बारे में जो उनकी राय है उनको कवर किया है, जैसे कि उनकी सवाना हयात, Sir Syed का मजहबी शऊर, उनके रुफ़का, उनके रिसाले तहज़ीबुल अखलाक की अहमियत और सबसे इम्पोर्टेंटली Sir Syed Ahmad Khan की सोच। Sir Syed Ahmad Khan की पैदाइश हुई 17 अक्टूबर 1817 में। बर्रे सगीर में बसने वाले मुसलमानों की दीनी, फिक्री, तालीमी और अदबी तारीख में जिन शख्सियात ने सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट छोड़ा, सबसे देर पा असर मुरत्तब किया, उनमें Sir Syed का नुमाया मुकाम है। उन्होंने मगरिब की तरक्की की वजूहात का बगौर मुतालिया किया और उसके एनालिसिस के बाद उन्होंने मुसलमानों के लिए एक ऐसी राह मुतय्यन की जिस पर इस्तिकामत से चलते हुए वो अपने मकासिद को पूरा कर लेते। Sir Syed Ahmad Khan और जदीदियत का चोली दामन का साथ था और यही बात है उनकी पर्सनालिटी की जो मुझे सबसे बेहतरीन लगती है। वो हमेशा इल्म और एनलाइटेंड सोच की बात करते थे, जिसकी सबसे बड़ी मिसाल है अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी। Sir Syed ने जब 1875 में इसे एस्टैब्लिश किया उस वक्त इसका नाम था Mohammedan Anglo Oriental College. Sir Syed Ahmad Khan की सोच आज भी जिंदा है और उन्हें ट्रिब्यूट देने के लिए last year government of Pakistan ने जो 75 रुपए का नोट निकाला था उसमें उनकी तस्वीर भी आवेजा है।
Sir Syed की ज़िंदगी से, उनकी सोच से हम लोग बहुत कुछ सीख सकते हैं और अगर आप उनकी शख्सियत के बारे में गहराई से जानना चाहते हैं तो Mutaleya Sir Syed एक बेहतरीन किताब है। दोस्तों फिफ्टीन सेंचुरी में यूरोप में एक ऐसा पोलीमैथ पैदा हुआ जिसने अपनी पेंटिंग्स के जरिए, अपनी इंजीनियरिंग के जरिए, अपनी स्केचेस के जरिए पूरी दुनिया में अपना नाम बनाया। इस शख्स का नाम है Leonardo Da Vinci और इसी के ऊपर आज की हमारी पहली किताब है जो कि है Walter Isaacson की biography on Leonardo Da Vinci, one of the best books you will find on this great genius. Walter Isaacson दोस्तों जो किताब लिखता है आप उसे वैसे ही खरीद लिया करें because he is easily the best biographer in the world today. ये किताब भी उसका एक रिमार्केबल काम है जिसमें वो आपको ट्रांसपोर्ट कर देता है इन the fifteen century और आप चले जाते हैं उन वक्तों में जब Leonardo Da Vinci जिंदा था। लियोनार्डो एक जीनियस था, एक पोलीमैथ था जिसने पूरी दुनिया में शोहरत हासिल की अपनी दो पेंटिंग्स की वजह से, एक the last सपर और दूसरी है मोनालिसा। उसके पास इतनी जबरदस्त कला थी, इतना जबरदस्त हुनर था, उसके काम में इतना फिनेस था कि आपको उसमें आर्ट भी नजर आती है, साइंस भी और इंजीनियरिंग भी। इस किताब में Walter Isaacson ने उसकी पूरी जिंदगी की जर्नी को कवर किया है, उसकी पर्सनल लाइफ, किस तरीके से उसने पहली दफा डिस्कवर किया कि वो पेंट कर सकता है, उसके इंजीनियरिंग का काम, उसकी इनोवेटिव थिंकिंग और उसका ऑब्सेसिव नेचर। देखिए my dear friends, एक बात को आपने लाजमी समझना है। मेरा मुशाहिदा ये कहता है, मेरा ऑब्जर्वेशन और एक्सपीरियंस ये कहता है कि जब तक आपको जिंदगी में किसी चीज का ऑब्सेशन नहीं है, मैडनेस नहीं है, उसके बारे में आप पैशनेट नहीं है, तब तक आप उस काम में कभी भी एक्सेलेंस को टच नहीं कर सकते। लिहाजा अगर आपने किसी भी काम को to the level of excellence लेके जाना है तो आपको उसके बारे में ऑब्सेसिव होना पड़ेगा। और Leonardo Da Vinci ऐसा ही एक शख्स था। अगर आप लोग कभी पेरिस जाएं तो मोनालिसा को जरूर देखिएगा। देखने में वो आपको एक औरत की मामूली सी पेंटिंग लगेगी, लेकिन उसके अंदर जो कलर्स हैं, उसकी जो फील है, उस पेंटिंग का जो एसेंस है, वो उसके बाद दोबारा दोहराया नहीं गया। That is why it is one of the most expensive pieces of art ever made. मेरा जो पर्सनल फेवरेट काम है लियोनार्डो का वो है विट्रूवियन मैन। क्या ही कमाल की ड्राइंग है, a blend of art and science. मुझे विट्रूवियन मैन बहुत ही मिस्टिकल, पुरसरारियत से भरा हुआ लगता है। So if you want to know in depth about who Leonardo da Vinci was, तो Walter Isaacson की ये बायोग्राफी आपने लाजमी पढ़नी है और मुझे आपने मैसेज करके जरूर बताना है कि आपको लियोनार्डो का कौन सा काम सबसे ज्यादा पसंद है। अजीज़ाने मन, दूसरी किताब की तरफ बढ़ने से पहले मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ। मेरी जिंदगी में पिछले दो से तीन साल में एक मेजर ट्रांसफॉर्मेशन आई है in terms of my vision in life, और इसके एक बहुत ही मेजर इंग्रेडिएंट, एक बहुत ही मेजर इम्पेटस उस चीज को मिला है अल्लामा इकबाल साहब से। उनकी नसर और शायरी ने मेरी जिंदगी बदल के रख दी है। इकबालियात हमारे मुल्क के पास, हमारे लोगों के पास, हमारी कौम के पास वो असासा है, वो गोल्ड माइन है जिसका इस्तेमाल करके हम लोग प्रोस्पेरिटी के रास्ते पर चल सकते हैं।
इसी हवाले से जो आज हमारी दूसरी किताब है वो है इकबाल साहब की दो कमाल की नज़मों के बारे में, और इसका नाम है शरह शिकवा और जवाब शिकवा। ये वो दो नज़में हैं जो कलेक्टिवली हमारी पूरी कौम को पढ़नी चाहिए, क्योंकि इनके अंदर एक ऐसा गहरा मैसेज छुपा हुआ है जिसके अंदर बहुत सी लर्निंग है। अक्सर लोगों को ये दोनों नज़में काफ़ी मुश्किल लगती हैं और इसी का सोल्यूशन ये किताब है जिसमें इन दोनों नज़मों को बहुत ही आसान तरीके से समझाया गया है, इनकी तशरीह की गई है। ये हमारे पर लाजिम है कि हम इकबाल साहब की शायरी, उनकी नज़में और उनके नसर का बगौर जायज़ा लें, उसको भरपूर तरीके से समझें, क्योंकि इनके अंदर छुपा हुआ मैसेज इतना पावरफुल है, उसके अंदर इतनी ताकत है कि वो हमारे कौम की तकदीर बदल सकता है।